Hello and welcome to GK Drunker. मैं संतोष कुमार आप सबका स्वागत करता हूं Gk Drunker पर। मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज सुबह मैंने आज सुबह के लेक्चर में मैंने Geography के सिलेबस को डिटेल से बताया था। अभी अब उसी में उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए अब हम सिलेबस के अनुसार बताए गए चीज़ों को अब हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि मैंने सिलेबस में बताया था, earth, solar system and universe हमारा पहला चैप्टर होगा। तो इसी में हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि Geography. Geography जो कि एक ग्रीक वर्ड है, जिसका अगर ब्रेकडाउन हम करते हैं, अगर Geography वर्ड को तोड़ते हैं तो जिसमें जियो का मतलब Earth होता है, जियो का मतलब Earth होता है, एंड जिसमें जियो का मतलब Earth है, एंड ग्राफी, ग्राफी का मतलब डिस्क्रिप्शन होता है। तो Geography को अगर हम कहें तो description about the earth is known as geography. और इसी कड़ी में आता है कि जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है कि फादर ऑफ केमिस्ट्री किसे कहते हैं, फादर ऑफ फिजिक्स, मतलब कुछ इस तरह की चीज़ों को हमने पढ़ा है। तो ठीक उसी तरह से फादर ऑफ Geography के विषय में भी बताया गया। तो फादर ऑफ Geography जो कहा गया है ये इरेटोथिनिस को कहा गया है, इरेटोथिनिस को कहा गया है जो एक ग्रीक पर्सन थे। तो फादर ऑफ Geography का को अगर यदि पूछता है तो इरेटोथिन्स को लेके चलेंगे। इरेटोथिन्स एक ग्रीक पर्सन थे। तो हमने अभी तक जाना कि Geography क्या होता है, Geography को ब्रेक डाउन करते हैं तो Geography के ब्रेक डाउन करने पे दोनों वर्ड का मतलब क्या होता है और फादर ऑफ Geography कौन है हमारे। तो इसी में अब आगे बढ़ते हैं। तो हम अब अब शुरू करते हैं मेन हमारा जो है Earth. Earth के विषय में हम जानते हैं, हम लोग जानते हैं कि Earth एक परफेक्ट स्फीयर नहीं है, परफेक्ट गोला नहीं है, वो पूरी तरह से वो गोल नहीं है, वो कहीं ना कहीं चपटा है। तो इसी बात को हमने लिखा है कि earth not a perfect sphere, एक परफेक्ट स्फीयर नहीं है, एक पूर्ण गोला नहीं है। Flattened at pole and bulged at equator. आप अगर Earth, अगर आप ग्लोब को देखिएगा तो वो पता चलता है कि दोनों पोल, मतलब दोनों पोल, अगर सपोज that इसे हम इसे हम अगर हम एक ग्लोब माने तो ये पोर्शन और ये पोर्शन, इसे हम पोल कहते हैं, जो कि ऊपर वाला नॉर्थ पोल और नीचे वाला साउथ पोल होता है। तो यहाँ पे और यहाँ पे फ्लैटेंड होता है, ठीक है, और बल्ज्ड एट इक्वेटर, और इस बीच में जो हमारा मूव कर रहा होता है चीज़, तो ये बीच से जो लाइन मूव कर रहा है इसे हम इक्वेटर कहते हैं। इक्वेटर पे ये बल्ज्ड है, ठीक है। अब इस बात को कि पृथ्वी पोल पर फ्लैटेंड है और बल्ज्ड है इक्वेटर पर, इसको किसने सबसे पहले कहा था? तो इसके विषय में न्यूटन, द ग्रेट न्यूटन, न्यूटन जी ने इसके विषय में चर्चा किया था कि Newton proposed that bulging and flattening are due to the continuous spinning of the earth. धरती जो है लगातार जो स्पिन करते रहता है, घूमते रहता है, उसी के कारण क्या होता है कि धरती का पोल पे फ्लैटेंड होता है और इक्वेटर पे बल्ज्ड होता है। आई होप आप इसे समझ पाए होंगे। अगर नहीं समझे तो वीडियो को फिर से रिपीट करके देखें, समझ में आ जाएगा। अब हम समझने का कोशिश करते हैं कि अर्थ अगर स्फीयर नहीं है तो अर्थ क्या है, अर्थ का शेप कैसा है। तो अर्थ का शेप बताया गया है कि अर्थ का शेप जियोइड शेप का है। एक वर्ड आता है जियोइड। अर्थ का शेप जो है जियोइड शेप का है और अर्थ या फिर ऑबलेट स्फेरॉइड में है, पूरी तरह से स्फीयर नहीं है, एक ऑबलेट स्फेरॉइड है, ठीक है। तो आप इसे याद रखेंगे कि अर्थ का शेप कैसा है। बहुतों बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि what is the shape of the earth. तो shape of the earth geoid है या फिर जियोइड दिया आपके ऑप्शन में तो आप जियोइड को मारिए, अगर जियोइड नहीं दिया गया तो आप इस ऑबलेट स्फेरॉइड को मारिए, या फिर बोथ ऑफ देम दिया है तो बोथ ऑफ देम को मारिए। अब बात आता है धरती। तो देख सकते हैं कि आप ये एक अर्थ हमने लिया है। अर्थ का देखिएगा ऊपरी पार्ट जो नॉर्थ पोल कहलाया और डाउन पार्ट अगर आप, सॉरी मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ इसमें अभी, डाउन पार्ट साउथ पोल होता है। तो अगर हम नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, ये ग्रीन वाला लाइन जो आप देख सकते हैं ऊपर से नीचे, अगर नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ हम बढ़ते हैं तो ये हमारा डायमीटर जो होता है 12,714 किलोमीटर का होता है। ये हमारे धरती का डायमीटर है जिसे हम व्यास कहते हैं, हिंदी में व्यास कहते हैं। तो हमारे धरती का व्यास कितना है, 12,714 किलोमीटर का है। और साउथ पोल मतलब इक्वेटोरियल डायमीटर, मतलब जो भूमध्य, मतलब उसे विषुवत रेखीय व्यास अगर कहें तो विश्व इक्वेटर, इक्वेटोरियल मतलब विश्व, विषुवतीय ही होता है या फिर भूमध्य रेखा। तो इसका डायमीटर को अगर हम देखने का कोशिश करें तो 12,756 किलोमीटर का है। तो आप इस संख्या को याद रखिएगा क्योंकि ये सवाल बहुतों बार एग्जाम में रिपीटेड हुए हैं कि what is the diameter of earth from north pole to south pole and what is the diameter of the earth from a, what is the diameter of equator, uh, through the equator. तो आप इसके नंबर को याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है कि ये जो अर्थ पूरी तरह से गोल नहीं है, एक जियोइड है, जियोइड शेप का है या फिर ऑबलेट स्फेरॉइड का है। तो इसका एविडेंस क्या है, इसका प्रूफ क्या है, साक्ष्य क्या है इसका? तो इसका साक्ष्य है सरकमनेविगेशन बाय मैगलन के द्वारा। एक मैगलन नाम का व्यक्ति था जिसने 1519 ईस्वी में पूरे धरती का नेविगेट किया था, शायद वो नाव या फिर जहाज जो भी था उस पर वो मूव करके ये पता लगाया था कि यस धरती जो है पूरी तरह से गोल नहीं है, ये एक जियोइड शेप का है। फिर आता है horizon appears circular when viewed from a ship and horizon widens when altitude increase. Horizon वो होता है जहां पर आकाश धरती से मिलता हुआ नजर आता है, उसे हम हॉरिजन कहते हैं, ठीक है। जहां पर धरती से आकाश मिलता हुआ नजर आता है उस पॉइंट को हम हॉरिजन कहते हैं। हॉरिजन को देखिएगा आप सर्कुलर ही नजर आता है, वो बिल्कुल इस तरह में नजर आएगा। अगर हम उसे एक स्थान से खड़े देखेंगे तो वो बिल्कुल छोटा नजर आएगा, लेकिन किसी ऊंचे स्थान पे से जाके देखेंगे तो वो और बड़ा दिखाई पड़ेगा, लेकिन किस शेप में, एक सर्कुलर शेप में दिखाई देता है। फिर सनराइज एंड सनसेट, सूर्य का उगना सूर्य का डूबना डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट लोकेशन पे अलग अलग होता है, तो इससे पता चलता है कि धरती जियोइड शेप का है। फिर लूनर इक्लिप्स, चंद्र ग्रहण का लगना, फिर spherical shape of other planet, दूसरे भी ग्रह का गोल होना, स्फेरिकल शेप में होना, प्ला-, सभी प्लानिट का स्फेरिकल शेप में होना, ये भी प्रूव करता है कि धरती भी तो एक प्लानिट है, ये भी स्फेयर ही होगा। तो, तो इतने बात हम इसके विषय में जाने हैं। तो आज के लिए हम इसे यहीं रोकते हैं। तो आज हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा है, आज हम लोगों ने पढ़ा है सबसे पहले Geography क्या होता है, फिर Geography के फादर कौन है, फिर Earth के विषय में हमने पढ़ा कि Earth का शेप कैसा है, Earth पूरी तरह से स्फेयर नहीं है, जियोइड शेप का है। इसने किसे किसने कहा था कि स्पिनिंग के कारण जियोइड शेप हो जाता है, तो ये न्यूटन के द्वारा प्रपोज किया गया था। फिर हमने पढ़ा Earth क्या होता है, Earth का डायमीटर क्या है, through the pole and through the equator क्या है उसका डायमीटर। और फिर हमने पढ़ा कि Earth गोल नहीं है, इसके प्रूफ के विषय में हमने पढ़ा। आई होप सो आपको ये लेक्चर बड़े पसंद आया होगा। आशा करते हैं आप इसे समझ के रिवीजन करके आप इसे बार-बार देखें, जिससे आपको आपका डाउट्स क्लियर हो, आपको बातें समझ में आए। तो आशा करते हैं आज का लेक्चर आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो इस चैनल को आप अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप चैनल को Subscribe करें, शेयर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएं और जो ज़रूरतमंद हैं उनके भी से दूर उनके पास तक भी इस वीडियो को पहुंचाने का काम करें। जय हिंद।